अभी दोस्तों देखो, मेरी पढ़ाई से दसवीं वालों को तो फ़ायदा मिल रहा था, टेंथ क्लास का मैथ पढ़ा रहा था मैं अब तक, लेकिन अब जब नाइन्थ क्लास वाले भी कहने लगे यार सर हम हमें तो पढ़ा दो कम से कम, टेंथ वालों को ही पढ़ाओ जाओगे, टेंथ वालों को फ़ायदा मिल रहा, हमें फ़ायदा मिल नहीं रहा। तो भैया मैंने सोची कि अब नाइन्थ भी शुरू कर दूँ। देखो थोड़े बहुत टेंथ के टॉपिक बच रहे हैं, वो धीरे धीरे कवर कर दूँगा, ठीक है। लेकिन अभी क्या है, अब तो मैं टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है। नाइन्थ क्लास वालों सुन लो, अब टेंशन लेने के लिए मैं बता रहा हूँ, टेंशन मैं लूँगा बस, तुम्हें तो क्या करना, जिसे कुछ भी नहीं पता ना, कुछ भी बिल्कुल नू आ गया उठ के, मुँह धो मुँह धो के भी नहीं आया, ऐसे आ गया उठ के, उसे भी समझ आएगा इंशाल्लाह मेरी वीडियो से, ठीक है। टेंशन मैं लूँगा, तुम बस देखते जाओ। ये है exercise 10.1 और क्वेश्चन नंबर एक, और मैं क्वेश्चन नहीं पढ़ रहा, ठीक है। मैं तो तुमसे ये कहना चाह रहा हूँ कि सर्कल होता क्या भैया। तुम कहोगे भैया सर्कल होता है एक गोल गोल सा, एक पहिए जैसी शक्ल होती है यार, पहिया सबने देखा बचपन में, अब कोई मना मत करियो। बीच में होता है एक सेंटर, सेंटर क्या होता है तुमने देखा होगा, फिर कंपास में ऐसा भरा और यूं खींच दिया तो जहाँ जहाँ वो छेद हो जाएगा ना कॉपी में, वही सेंटर होगा, ठीक है। और मुझे एक चीज़ बता दो, ये जो है ये सर्कल है पूरा, ठीक है, ये सर्कल का आउटसाइड है, आउटसाइड, ठीक है, ये सर्कल का इनसाइड है, ठीक है। बाहर वाले को एक आउटसाइड वाले को एक्सटीरियर बोलते हैं कि बाहर का एरिया, ठीक है, और अंदर वाले को बोलते हैं इंटीरियर, ठीक है दोस्तों। तो मुझे ये बता दो बिल्कुल जिंदा, ये जो सेंटर है, ये सेंटर, सेंटर को सी से लिख दिया, तो ये सेंटर अंदर है या बाहर है? तुम कहोगे सबको दिख रहा भाई अंदर है, इंटीरियर में है। तो जिंदा क्या लिख देंगे हम, centre of a circle lies interior, यानी कि जो सेंटर है ना भैया, क्या भैया हमने सुना लड़की उठाला चक्कर क्या भैया, ठीक है, ये हो गया इंटीरियर। अब फिर मैं अगला क्वेश्चन नहीं पढ़ रहा, उससे पहले मैं एक चीज़ पूछना चाह रहा, उससे पहले मैं एक चीज़ पूछना चाह रहा, ठीक है। सेंटर से लेके एक लाइन खींच दी मैंने, ये ये रही, ये ये रही, तो ये हो गई रेडियस, सबको पता है। सेंटर से लेके कहीं भी मिला दो, कहीं भी, कहीं भी, लेकिन टच करनी चाहिए इस पे, इस वाले पे टच करनी चाहिए, तो ये हो जाएगी रेडियस। अब थोड़ी सी रेड, इसको थोड़ी सी बड़ी कर दो, ये ये ले, तो रेडियस से बड़ा होते ही, रेडियस से थोड़ी सी भी बड़ी होती कहाँ पहुँच गई, बाहर पहुँच गई, तुम कहोगे। और बाहर को क्या कहते हैं, एक्सटीरियर कहते हैं। अभी बताया बाहर को कहते हैं एक्सटीरियर। तो इसने सिंपल सिंपल क्या पूछा है, a point whose distance from the centre, centre से चलो लेके, ठीक है, of a circle is greater than it radius. एक पॉइंट है और उसकी जो डिस्टेंस है ना सेंटर से लेके रेडियस से ज़्यादा है, और रेडियस यहाँ तक है, रेडियस से ज़्यादा होती कहाँ पहुँच गया, बाहर कूद गया। तो इसका मतलब हम कह देंगे वो पॉइंट जो है वो बाहर है। इजी पीजी लेमन स्क्वीजी।
एक्सटीरियर। ठीक है दोस्तों, पहले वाले में भी एक्सटीरियर और ओ सॉरी पहले में इंटीरियर और दूसरे में एक्सटीरियर। ठीक है, अब एक बात बता दो मुझे, अब तो मैं कोड का भी ज्ञान देना पड़ेगा थोड़ा सा, सारे ज्ञान दे दूंगा धीरे धीरे। ये सर्कल हो गया, ये मैंने एक लाइन खींच दी यहाँ से, यहाँ से लेके यहाँ तक। तुम कहोगे भैया ये क्या है? भैया ये कोड है, कोड। किसी भी पॉइंट से किसी भी पॉइंट तक ये लो, यहाँ से यहाँ, यहाँ से यहाँ, इतनी सी भी, इतनी सी भी, इतनी सी भी, और भैया एक ऐसी भी तो हो सके ए है जो सेंटर से होकर जावेगी। समझ रहे हो मेरी बात? कोड खींचते गए हम। मैंने कहा तुमसे कि भैया कितनी कोड खींच सके है तो इसमें, तुम कहोगे भैया मैं तो ये ये ले एक दो तीन चार पाँच कितनी खिंचवा लो, यहाँ को यहाँ को, लेकिन जो सबसे लंबी कोड होगी वो होगी सेंटर से पास। और भैया जो सेंटर से पास होती है उसे बोलते हैं डायामीटर। समझ रहे हो मेरी बात? ये रेडियस हो गई और इधर को इधर, इधर को भी खींच दी तो ये पूरा जो हो गया डायमीटर हो गया। तो ये ये तो पूछना चाह रहा द लॉन्गेस्ट कोड, सबसे बड़ी कोड को क्या कहते हैं? तुम कहोगे भैया सबसे बड़ी कोड को डायमीटर कहते हैं। ठीक है, सबसे बड़ी कोड हो गई डायामीटर। एन आर्क। अब आती है बात आर्क पे। तुम कहोगे भैया सभी चीज़ पूछ, सभी चीज़ बता दूंगा भाई, कुछ भी जो पढ़ के भी नहीं आया ना उससे भी कुछ, उससे भी नो नहीं कि पिछला पढ़ना पड़ेगा। इधर को आ जाओ, आर्क होती है, देखो कोड क्या होती थी, यहाँ से लेके यहाँ तक टच कर दिया, ठीक है। आर्क होती है ये वाली जो सर्कल पे होगी, कोड तो थी अंदर, अंदर से कट कर रही थी, ये होगी सर्कल पे। देखो ये छोटा सा हिस्सा, ये भी आर्क, थोड़ी सी बड़ी ये भी आर्क, थोड़ी सी बड़ी ये भी आर्क। रेड पेन उठाऊं क्या? हाँ भैया रेड पेन ले लिया, चलो। ये भी आर्क हो गई थोड़ी सी, मतलब इसका छोटा सा टुकड़ा जरा सा। अब यहाँ से लेके देखो ये भी आर्क हो गई, ये भी आर्क हो गई, ये ये डायमीटर है, सबको पता है, अभी बताया जो सबसे लंबी कोड होती है वो डायमीटर होती है, ठीक। अब मुझे ये बताओ, जैसे एक गोला है, गेंद है, एक एक गेंद है, इसको तुमने बीच में से काट दिया तो आधी गेंद तो हो गई इधर और आधी हो गई इधर, तो आधे को बोलते हैं सेमी, सेमी गेंद। <laughs> इस वाली गेंद को बोलेंगे इधर वाली को सेमी गेंद और इधर वाली भी सेमी गेंद, ठीक है। ये है सर्कल, ये सर्कल है, इसको मैंने आधा काट दिया, ठीक है, तो ये वाला हिस्सा हो गया सेमी सर्कल, आधा होते ही सेमी, ठीक है। गेंद आधी हो गई तो सेमी गेंद हो गई और आधा सर्कल हो गया तो सेमी सर्कल। अब मुझे नो बता दो ज़रा, अब ये है भैया ये, ये तो आर का भी बताया कि यहाँ से कोई सा भी हिस्सा, चाहे यहाँ से लेके यहाँ तक का हिस्सा भी आर्क है, तो ये जो आर्क है ना, ये वाली, तो जब डायमीटर ये रहा तो आर्क मैंने यहाँ से लेके और यहाँ तक खींच दी, इस डायमीटर के इस वाले कोने से लेके और डायमीटर के इस वाले कोने तक मैंने एक आर्क बना दी। तो ये तो तुम कहोगे भैया ये तो सेमी सर्कल बन गया। अबे आइला ये तो जिंदा दिख रहा सेमी सर्कल। तो यही तो पूछना चाह रहा कि अगर मैंने एक आर्क ऐसे खींच दी इसके डायमीटर के एक कोने से लेके उस डायमीटर के दूसरे कोने तक, यानी कि एक एंड से लेके दूसरे एंड तक, तो क्या बनेगा वो? तुम कहोगे सेमी सर्कल बनेगा जिंदा। तो क्या लिखोगे? An arc is a semi circle when its end are the ends of a diameter. जब इसके एंड इसके एंड हो <laughs> इसके एंड इसके एंड हो, ठीक है। सेमी सर्कल फिगर बना के देख लो, झटपट पता चल जा। तू झटपट आकर झटपट मेरे अंधे कुएं में दीप जला के कर दे उजाला। A circle divides the plane. ये है छः और ये है पाँच, गलती से ऊपर नीचे हो गया, कंप्यूटर में टाइपिंग ऊपर की नीचे हो गई <laughs> ठीक है ना, ऊपर वाला पहले लिख दिया, दूसरा बाद में ध्यान दिया। Segment of a circle is the region between an arc. अब देखो दो चीज़ और बच गई, सब चीज़ बता दी, दो चीज़ और बच गई। अब भी जब ये सेंटर हो गया सर्कल का, अगर मैं कोई हिस्सा ऐसे खींचूँ ना ऐसे, तो ये हिस्सा कहलाता है सेगमेंट। ये रहा सेगमेंट, यहाँ से लेके यहाँ तक का सेगमेंट, ठीक है। लेकिन जब मैं इस रेडियस के साथ जो ये हिस्सा कहलाएगा ये हो जाएगा सेक्टर। ये तो होंगे सेगमेंट, छोटे छोटे टुकड़े, और ये हो जाएगा सेक्टर। तो समझ में आ गई सेक्टर। देखो तुम्हें याद करने की ट्रिक बता रहा हूँ, सेक्टर और सेगमेंट में कंफ्यूज नहीं होने की ज़िंदगी में भी। रेडियस कहाँ से बने? आर से। तुम कहोगे रेडियस are से बनती है, सबको पता है। और सेक्टर में क्या आ रहा? सेक्टर में भी आर आ रहा है, आर। तो इसका मतलब सेक्टर रेडियस, जो रेडियस से मिलके बना होगा ना वो सेक्टर होगा। ठोको ताली, जिसको मजा आया हो कमेंट करो, ठीक है। और सेगमेंट क्या है? सेगमेंट में कुछ है ना, रेडियस का मसला, तो रेडियस नहीं आने की इसमें, ये सेगमेंट हो गया। अब आ जाओ इधर को, segment of a circle. Segment circle का क्या है तुम्हें पता चल गया, ये रहा, is the region between an arc. एक आर्क, ये रही आर्क, एंड कोर्ड। अब ये कोर्ड, एक कोर्ड के देखो यार, ये तो कोर्ड खींच दी मैंने और ये आर्क हो गई, इसके बीच का हिस्सा ही तो सेगमेंट है भैया, भाई इसके बीच का हिस्सा ही सेगमेंट है। और सेक्टर क्या है? रेडियस के, दोनों रेडियस के और आर्क के बीच का हिस्सा। समझ में आ रही बात? तो यहाँ लिखेंगे हम आर्क के एंड आर्क एंड कोड के बीच का हिस्सा जो है ना वो है सेगमेंट। अब a circle divides the plane on which it lies, कितने भाग में डिवाइड करता है सर्कल। अब मैंने सर्कल बनाया तो ये तो तुम ही देख कर बता दो, कोई अंधा भी बता देगा, जिसे हल्का हल्का सा भी दिखता होगा ना वो भी बता देगा कितने हिस्से में। एक तो ये वाला हिस्सा हो गया बाहर का एक्सटीरियर, एक अंदर वाला हिस्सा हो गया, और एक इसके ऊपर वाला हिस्सा हो गया जहाँ हम चलेंगे। बटिया बना ली हमने, बटिया खेत में चलने को, खेत वाले लोगों को समझ में आ जाएगा, जो शहर के लोग हैं उन्होंने पता चलने का। खेत में बटिया बना लें चलने फिरने को, जाके फसल का भी नुकसान ना हो और चलते फिरते भी रहे। तो भैया अंदर का हिस्सा, एक बाहर का हिस्सा और इसके ऊपर का हिस्सा, तो तीन पार्ट हो गए जिंदे। ज़िंदगी में मत भूल जाना ये वाली बात, ठीक है ना। अब क्या करो, अब फटाफट से ज़्यादा ही समझ में आया तो जिंदा शेयर करो पहले तो, ठीक है, अभी शेयर करो अभी तुरंत। और कमेंट तो सबसे पहले चाहिए दोस्तों, सब्सक्राइब तो तुम्हारा हक बनता ही है भाई, सब्सक्राइब को भी कहनी पड़ेगी तो हो गया काम। चलो ठीक है, मिलते हैं अगले क्वेश्चन पे।